तो दोस्तों आज है थर्ड नवंबर 2023, बात करेंगे इस Video पे चार ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के बारे में जिसका आज क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ और इसका इंपैक्ट, एक्चुअल इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा सोमवार यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे जैसे ही बाजार ओपन होगा। तो दोस्तों अब चलिए देख लेते हैं कि कौन-कौन सी कंपनी कैसा कैसा परफॉर्म किया क्वार्टर टू में। इनमें से दोस्तों ज़्यादातर जो कंपनी की परफॉर्मेंस में काफ़ी गिरावट देखने को मिला, चाहे नेट प्रॉफिट की बात करें, चाहे मार्जिन की बात करें, चाहे टोटल इनकम की बात करें। तो देखिए एक्चुअल में अगर देखा जाए कंपनी अगर खराब परफॉर्म किया होना चाहिए तो गिरावट, मतलब 70-80% चांस रहता है गिरावट होने का। कभी कभार देखिए ऐसा भी हो जाता है कि कंपनी खराब परफॉर्मेंस करने के बावजूद भी चल जाता है। जैसे कि इसका प्राइम एग्जाम्पल आपके सामने टाटा स्टील का आप देख सकते हो, ठीक है। कंपनी एकदम प्रॉफिट से सीधा सीधा लॉस कमाया इस बार, उसके बावजूद भी शेयर में कितना अच्छा रैली देखने को मिला। तो ये अक्सर हो जाता है मार्केट में, बट ज़्यादा चांस ये है कि ये सारे शेयर में गिरावट हो सकता है। तो सबसे पहले बैंक्स का नाम है यूको बैंक। तो आज दोस्तों यूको बैंक का रिजल्ट आउट हुआ क्वार्टर टू का। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ कंपनी की परफॉर्मेंस के ऊपर। तो दोस्तों अच्छा, और एक बात मैं बोलना भूल गया, लास्ट Video में ऑलरेडी और भी बहुत सारे कंपनीज की जो क्वार्टर टू के रिजल्ट मैं कवर कर चुका हूँ, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लेना। जैसे कि टाइटन हो गया, ठीक है, जोमेटो हो गया, इसका रिजल्ट ऑलरेडी मैं लास्ट Video में कवर कर चुका हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लास्ट ईयर पे, सितंबर 2022 पे यूको बैंक का टोटल इनकम का नंबर था 4185 करोड़, जो कि इस बार एकदम ग्रो करके 5219 करोड़ पे पहुंच चुका है। At the same time quarter on quarter base पे डिक्लाइन देखने को मिला, 5224 करोड़ रुपए से कम होके 5219 करोड़ पे पहुंच चुका है। थोड़ा बहुत मार्जिनल हमें डिक्लाइन देखने को मिला, पर एट द सेम टाइम ये बात भी सही है कि इसका जो मार्जिन है एकदम से नेगेटिव में पहुंच गया था। क्वार्टरली अगर हम बात करें माइनस फाइव परसेंट फाइनेंशियल मार्जिन जो है वो लगभग ऑलमोस्ट, अ, फ्लैट पहुंच चुका है, मतलब आप बोल सकते हो जीरो परसेंट। अब देखिए बैंक से बैंक के इसमें दूसरा जो इनकम सोर्स होता है जिस वजह से अल्टीमेटली आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा, बट प्रॉफिट में दोस्तों ईयरली हमें डाउन देखने को मिला, डिक्लाइन देखने को मिला। 505 करोड़ की प्रॉफिट कंपनी लास्ट ईयर पे सितंबर 2022 में जनरेट किया था, इस बार जो कि कम होके 402 करोड़ पे पहुंच चुका है। एट द सेम टाइम ये बात भी सही है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे इंक्रीज भी देखने को मिला, ठीक है, 223 करोड़ रुपए से बढ़ के 402 करोड़ पे पहुंच चुका है। अब जैसे कि आपको मालूम है कोई भी बैंक्स की केस में या एनबीएफसी के केस में उसका जो एनपीए का परसेंटेज है, ग्रॉस एनपीए की बात करें या नेट एनपीए की बात करें, वो भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है मार्केट में। तो जैसे कि आप देख सकते हो लास्ट ईयर पे 2022 की सितंबर पे ग्रॉस एनपीए का परसेंटेज था 6.58%, इस बार ड्रॉप हुआ, अच्छी बात है, इवन क्वार्टरली भी ड्रॉप हुआ। सेम चीज़ हमें नेट एनपीए की केस में भी देखने को मिला, नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो कि नेट 1.99% था लास्ट ईयर पे, जो कि लास्ट क्वार्टर पे था 1.18%, इस बार दोनों ही सेगमेंट पे काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया, 1.11% हो चुका है, बट स्टिल काफ़ी हाई है। इसका अगर एनपीए का परसेंटेज मतलब नेट एनपीए अगर आपको 0.5 के आसपास अगर पहुंच गया तो आई थिंक वो बेस्ट ऑप्शन रहेगा। तो फिलहाल दोस्त देखिए शेयर आज भी थोड़ा बहुत हमें डाउन जाके क्लोजिंग दिया, और वैसे भी अगर देखा जाए लास्ट कुछ, अ, समय से थोड़ा बहुत हमें बैंक निफ्टी बैंक्स के अंदर हमें गिरावट ही देखने को मिला। बाकी देखिए अच्छी बैंक्स है और ऑब्वियसली बैंक्स में आपको नेक्स्ट कुछ डिकेड में काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी देखने को मिला, क्योंकि ऑब्वियसली इकोनॉमिक ग्रोथ जैसे जैसे होगा बैंक्स भी ग्रो करेगा।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपनी है क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर इलेक्ट्रिकल्स। तो बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक <coughs> सेगमेंट का, यानी बोल सकते हो कि एफ एम ई जी सेक्टर का एक बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही अच्छा ब्रांड है। तो आज इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ और लिटरली मैं तो शॉक्ड हो गया, मे बी आप भी शॉक्ड हो जाएंगे क्योंकि इतने अच्छे कंपनी, इवन, अ, इसका जो स्ट्रॉन्ग कंपेटिटर जैसे कि हैवेल्स हमने देखा, पॉलीकैब को देखा, कितना अच्छा परफॉर्म किया। अब देखिए यहाँ पे सितंबर 2022 पे लास्ट ईयर पे कंपनी की टोटल इनकम था 1700 करोड़ रुपए। इस बार ग्रो किया, अच्छी बात है, but at the same time quarter on quarter base पे ड्रॉप भी देखने को मिला 1877 करोड़ रुपए से, जो कि टोटल इनकम ड्रॉप होकर एक हज़ार सात सौ बिरासी करोड़ रुपए पहुंच चुका है। मार्जिन की बात करें, मार्जिन में भी ड्रॉप हुआ, ईयरली क्वार्टरली सेम है ten percent ten percent, but yearly देखिए ग्यारह परसेंट था, इस बार ड्रॉप होके दस परसेंट पे पहुंच चुका है। जिस वजह से अल्टीमेटली देखिए कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है वो हमें ईयरली भी ड्रॉप देखने को मिला, इवन क्वार्टरली भी ड्रॉप देखने को मिला। मतलब लास्ट ईयर पे कंपनी की नेट प्रॉफिट आया था एक सौ इकतीस करोड़ रुपए, वन थर्टी वन करोड़ रुपीज़, जो कि इस बार ड्रॉप होके डिक्लाइन होके एक सौ एक करोड़ पे पहुंच चुका है। Even quarter on quarter base पे भी एक सौ बाईस करोड़ रुपए से गिर के एक सौ एक करोड़ पे पहुंच चुका है। बट हाँ, एट द सेम टाइम मैं आपको ये भी बोलूँगा क्योंकि अभी फेस्टिव सीजन चल रहा है तो सितंबर क्वार्टर में हो सकता है कंपनी और अच्छा परफॉर्म नहीं किया, बट अल्टीमेटली देखिए दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का परफॉर्मेंस में काफ़ी अच्छा बूस्ट आ सकता है। इन जनरल बात करें तो ऐसा होता है, मतलब जनरल अगर हम बात करें हैवेल्स की केस में भी होता है, पॉलीकैब की केस में भी सेम चीज़ आपको देखने को मिलेगा, सेम चीज़ आपको क्रॉम्पटन की केस में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑब्वियसली फेस्टिव सीजन में जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट का जो डिमांड है वो काफ़ी बढ़ जाता है। सेल्स बढ़ने के कारण कंपनी की जो परफॉर्मेंस होता है क्वार्टर थ्री में वो काफ़ी इन्हांस होता है, ठीक है। तो इसके ऊपर भी आपको नज़र होना चाहिए मंडे के दिन, और आई थिंक कि शेयर में एक अच्छा करेक्शन भी हो सकता है, पॉसिबल चांस है, पॉसिबल अब देख मार्केट में कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की पेरेंट कंपनी आईडीएफसी लिमिटेड, जो कि एक एनबीएफसी है। बहुत जल्द आईडीएफसी और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का मर्ज होने, मर्ज होने का भी यहाँ भी प्लान चल रहा है, ठीक है। तो, अ, मैनेजमेंट की तरफ से भी ऑलरेडी हमने देखा इसका अप्रूवल मिल गया है। तो बात करेंगे आज की रेट पे आईडीएफसी की, मतलब आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की पेरेंट कंपनी की आपका क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ। तो इसके रिजल्ट में भी दोस्तों एज सच मुझे कोई खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला। देख लीजिए आप सितंबर 2022 की बात करें, लास्ट ईयर पे कंपनी की टोटल इनकम था 49 करोड़ रुपीस, जो कि इस बार ड्रॉप हुआ 37 करोड़ पे पहुंच चुका है। इवन बात करें क्वार्टरली थोड़ा बहुत ग्रो किया, 27 करोड़ रुपए से बढ़ के सैंतीस करोड़ पे पहुंच चुका है। बाकी बात करें देखिए मार्जिन, मार्जिन देखिए इस बार एक तरफ जहाँ पे ईयरली ड्रॉप हुआ 94% से ड्रॉप होके 84% पे पहुंच चुका है, but at the same time quarter on quarter base पे 72% से बढ़ के 84% पे पहुंच चुका है। अब दोस्तों आपके दिमाग में जरूर आया होगा कि कंपनी का नेट प्रॉफिट, मतलब कंपनी तो इतना इनकम किया ही नहीं। अगर आप देखोगे कंपनी की इनकम इतना था ही नहीं, जैसे कि आप देख सकते हो लास्ट ईयर पे था उनचास करोड़, इस क्वार्टर में था सैंतीस करोड़, तो इतना प्रॉफिट कैसे जनरेट किया? तो एक्चुअली बात है कि इस टाइप की जो एनबीएफसी है ना, इसका अदर्स इनकम सोर्स से एक्चुअल इसमें इनकम आता है। जैसे कि आप देख सकते हो इसका जो अदर्स इनकम सोर्स है वहाँ पे कंपनी लगभग 200 करोड़ की इनकम किया।
और उसके साथ साथ हमने देखा कि इस बार जो कंपनी है इसको उतना ज़्यादा टैक्स पे नहीं करना पड़ा, सिर्फ और सिर्फ तीन परसेंट के आसपास। और जिस वजह से देखिए कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है वो 224 करोड़ आया, स्टिल बहुत ज़्यादा डाउन यहाँ पे डाउन हुआ। जैसे कि लास्ट क्वार्टर में था, क्वार्टर वन पे कितना दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए, इस बार गिरा 224 करोड़ पे पहुंच चुका है। इवन ईयरली बात करें 332 करोड़ से सीधा गिर के 224 करोड़ पे पहुंच चुका है। And I am pretty sure कि इसका इंपैक्ट आपको सोमवार के दिन ही बाजार में देखने को मिलेगा, क्योंकि आज शेयर में थोड़ा बहुत तेज़ी जरूर था और बाजार क्लोज होने के बाद इसका रिजल्ट आउट होने के कारण मंडे के दिन I guess की शेयर में एक अच्छा करेक्शन हो सकता है। लास्ट एक महीने पर ऑलरेडी शेयर काफ़ी हद तक डिक्लाइन हो चुका है मार्केट की वजह से, कुछ ग्लोबल इश्यूज की वजह से obviously bank Nifty financial service sector भी थोड़ा बहुत इंपैक्ट था। तो जिस वजह से शेयर में भी लास्ट ऑलमोस्ट दो हफ्तों के आसपास अगर हम बात करें बॉटम टॉप से लेकर बॉटम तक लगभग दस परसेंट की करीब करीब गिरा। तो आई थिंक इसके अंदर और भी करेक्शन हो सकता है, एक डीप करेक्शन होने का पूरा पूरा चांस है। तो दोस्तों ये तो हो गया पहले जो तीन कंपनी जो कि बहुत खराब रिजल्ट प्रेजेंट किया था। अब चौथा जो कंपनी दोस्तों, आज इसका रिजल्ट काफ़ी डिसेंट था। डिसेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि काफ़ी मिक्स टाइप का रिजल्ट इसका देखने को मिला। M R F limited most expensive share है, मतलब शेयर प्राइस के ऊपर बेस करके most expensive share Indian market का एम आर एफ लिमिटेड। तो आज इसका भी रिजल्ट आउट हुआ, आइए देख लेते हैं कैसा परफॉर्म किया एम आर एफ ने क्वार्टर टू में। लास्ट ईयर की बात करें सितंबर 2022 में कंपनी की टोटल इनकम था पाँच हज़ार आठ सौ छब्बीस करोड़ रुपए, जो कि बढ़ के छः हज़ार दो सौ सत्रह करोड़ रुपये पहुंच चुका है। At the same time quarter on quarter base पे डिक्लाइन छः हज़ार चार सौ चालीस करोड़ से ड्रॉप होके छः हज़ार दो सौ सत्रह करोड़ पे पहुंच चुका है। मार्जिन दोस्तों थोड़ा इंक्रीज किया, बहुत अच्छी बात है, आठ परसेंट से बढ़ के जो कि नाइनटीन परसेंट पे पहुंच चुका है। इवन क्वार्टरली भी एटीन परसेंट से बढ़ के नाइनटीन परसेंट पे पहुंच चुका है, जिस वजह से थोड़ा बहुत नेट प्रॉफिट में जंप देखने को जरूर मिला, but still quarterly almost flat रहा। बट हाँ ईयरली दोस्तों इसका रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग रहा, मतलब 130 करोड़ से बढ़ के सीधा सीधा आप समझ सकते हो पाँच सौ सतासी करोड़, यानी कहीं ना कहीं देखा जाए ऑलमोस्ट फोर फोल्ड हो चुका है, मतलब फोर फोल्ड से भी ज़्यादा बोल सकते हो, फोर फोल्ड मतलब चार गुना से भी ज़्यादा यहाँ पे हो चुका है कंपनी की net profit year on year basis पे। साथ ही साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कोई बहुत बड़ा गिरावट तो नहीं, ऑलमोस्ट यहाँ पे फ्लैट ही देखने को मिला। तो इसका रिजल्ट काफ़ी डिसेंट टाइप का आया। बाकी बात करें जो शुरू में जो तीन कंपनी का शेयर हम डिस्कस किया, जैसे कि आई डी एफ सी हो गया, क्रॉम्पटन हो गया और उसके साथ साथ यूको बैंक हो गई, ये तीन कंपनी के अंदर आई थिंक कि मंडे के दिन अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा गिरावट होने का ही सबसे ज़्यादा चांस है। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट्स है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।